नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत कुमार स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल Bpositive में और शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम 5 ka punch. आइए जान लेते हैं आज कौन-कौन से टॉपिक हैं जिन पे हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में, हम जानेंगे IAF मतलब इंडियन एयरफोर्स के बारे में, हम जानेंगे एफ इन मतलब फिनेंशियल इंक्लूजन क्या होता है, हम जानेंगे हरभजन सिंह के बारे में और जानेंगे सेतु माधवन के बारे में। आइए बात कर लेते हैं ज्ञान की। तो ज्ञान की बात आज है, लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं। अगर हम भी ये सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे, और ये सही बात है। थोड़ा सा काम हम लोगों को दे देते हैं कि उनको हमारे या अपने बारे में सोचना चाहिए कुछ, बाकी वो क्या सोचते हैं इस पे हमें क्या सोचना। फिलहाल आज 25 दिसंबर है और मेरी तरफ से सबको हैप्पी मेरी क्रिसमस। आइए बात करते हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में। खबर क्या है, आज आपको पता ही है कि 25 दिसंबर है और आज उनकी नाइन्टी सेवेंथ मतलब संतावनवीं संतावनवें भी जो उनकी बर्थ एनिवर्सरी है। तो आइए थोड़ा सा जान लेते हैं कि क्या-क्या ज़रूरी है अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में जो हमारे एग्जाम्स में हमसे पूछा जा सकता है। अब आपको पता ही है कि हम यहाँ पे वो चीज़ें डिस्कस करते हैं जो कि हमारे एग्जाम्स के तहत बहुत ज़रूरी है। उनका जन्म 25 दिसंबर 1924 ग्वालियर में हुआ था। ग्वालियर उस समय ग्वालियर स्टेट करके था। ये ध्यान देना है कि जब अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म हुआ था ग्वालियर में, उस समय वो ग्वालियर स्टेट करके था। उस समय मध्य प्रदेश करके कोई ऐसा स्टेट नहीं था, तो ये आपको ध्यान देना है। अभी ग्वालियर मध्य प्रदेश स्टेट में आता है। और इनका देहांत या इनका निधन जो हुआ था वो 16 अगस्त 2018 को हुआ था। अब क्या है कि ये जो हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, इन्होंने 3 टर्म में प्राइम मिनिस्टर पद को सुशोभित किया। पहली बार 13 दिनों के लिए 1996 में, फिर 13 महीनों के लिए मतलब 13 मंथ्स के लिए 1998 टू 1999 के लिए, और फिर फुल टर्म जो कि 5 साल का होता है 1999 से 2014 तक इन्होंने 3 बार जो हमारा पीएम पद है उस पर विराजमान हुए। इनके टेन्योर में बहुत कुछ चीज़ें हुई, जैसे पोखरण 2 बहुत ही जो कि हमारा न्यूक्लियर जो एटॉमिक उसका एक्सप्लोजन हुआ था, हमने टेस्ट किया था, पूरे विश्व को दिखा दिया था कि हमारे पास भी न्यूक्लियर बम अब है। उसका इनके जब ये प्रधानमंत्री थे तभी हुआ था। और 1999 का कारगिल वार आप उसके बारे में भी जानते ही होंगे। तो ये दो ऐसे टेन्योर के इनके माइलस्टोन थे जिनके बारे में पूछ सकते हैं एग्जाम्स में। अब आगे बात कर लेते हैं कि 25 दिसंबर को जो हमारी अभी प्रेजेंट की गवर्नमेंट है उन्होंने गुड गवर्नेंस डे नाम से भी इसको मार्क कर रखा है। तो अगर पूछा जाए कि गुड गवर्नेंस डे किस डे को माना जाता है, तो हमारे जो एक्स पीएम थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उनके बर्थ जो डेट होती है उस डेट को मतलब 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे भी माना जाता है। मोन्यूमेंट्स उनके नाम पे बना है, एक सदैव अटल करके मोन्यूमेंट्स है जो कि इनको ही डेडिकेटेड है अटल बिहारी वाजपेयी जी को। अभी और क्वेश्चन आ सकता है इसमें कि कभी-कभी क्या होता है कि ऑप्शंस में दे, दे देते हैं कि ये इनका जन्म यहाँ हुआ था, ग्वालियर स्टेट ऐसा था, इनके टर्म में ये हुआ, और कभी-कभी पूछ सकते हैं कि क्या उनको भारत रत्न मिला है या नहीं मिला है। तो yes of course Atal Bihari Vajpayee ji को 2015 में भारत रत्न मिला है और 1992 में इनको पद्म विभूषण भी मिला था। तो आई होप, अ, पूरी इंटायर तो मैंने यहाँ पे उनको नहीं बता रखा है अटल बिहारी वाजपेयी जी को, लेकिन एक, अ, एग्ज़ाम के हिसाब से कि कितना इंपॉर्टेंट है वो हमने आपको यहाँ बताया है। बाकी थोड़ा मोड़ा हम जानते ही हैं उनके बारे में, अ, जैसे लखनऊ के, के जो एमपी वो लड़ रहे थे और लखनऊ में इनका सदैव अटल करके ये जो मोन्यूमेंट बना हुआ है, तो ये छोटी मोटी चीज़ें हैं, बट एग्जाम्स के लिए मुझे नहीं लगता कि वो चीज़ें पूछी जाएंगी। जो एग्जाम्स के लिए ज़रूरी थी मैंने आपके साथ शेयर की। आगे बढ़ लेते हैं और आज का हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है Indian air force. Indian air force news में क्या है, अभी आपने न्यूज़ में देखा होगा कि एक, अ, जो IAF का मिग 21 एक एयरक्राफ्ट है वो क्रैश हुआ है जैसलमेर में, पायलट जो है उसमें शहीद हुए हैं। तो ये तो न्यूज़ है। आइए जान लेते हैं थोड़ा एयरफोर्स के बारे में और थोड़ा मिग 21 के बारे में या मिग सीरीज़ की जो भी एयरक्राफ्ट हैं उनके बारे में। सबसे पहले जानते हैं कि हमें पता ही है कि एयरफोर्स जो हमारा है वो एयर आर्म है हमारी इंडियन आर्म फोर्सेस का। इसका फॉर्मेशन जो हुआ था वो 8 अगस्त 1932 को हो जाता है। एग्जाम्स में कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, तो एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसका हेडक्वार्टर ऑब्वियसली दिल्ली में है। इसका मोटो जो है वो touch the sky with glory है, तो कभी पूछ सकते हैं ये भी। चीफ जो अभी इस समय है IAF के, या इस उनको CS बोलते हैं, मतलब चीफ ऑफ एयर स्टाफ, वो है chief air chief marshal V R Chaudhari. अभी बात कर लेते हैं थोड़ा सा मिग सीरीज के जो एयरक्राफ्ट हैं उनके बारे में। मिग 21 इसका पूरा नाम है मिकोयान गुवेरिच। ये एक, एक कंपनी है, कहाँ की कंपनी है नीचे हमने डिस्कस भी किया है। ये एक, अ, सोवियत यूनियन जो कि रशिया, रशियन कंपनी है उसने ये डिज़ाइन किए गए हैं। ये फाइटर जेट्स के साथ साथ इंटरसेप्टर जेट्स हैं। तो एग्जाम्स के तहत हमें इतनी ही जानकारी चाहिए कि मिग का पूरा नाम क्या है, मिकोयान गुवेरिच, और ये एक सुपरसोनिक जेट है। आप कमेंट में करके बताइए कि सुपरसोनिक स्पीड जो होती है वो कौन-, क्या होती है। इसके बाद इसका जो नेटिव नेशन है वो सोवियत यूनियन मतलब रशिया है। ये कुछ चीज़ें थी। तो I hope Indian air force और मिग के बारे में आपको थोड़ा बहुत जानकारी मिली होगी। आगे बढ़ लेते हैं और आज का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है के एस सेतु माधवन। खबर क्या है, खबर में है कि लीजेंडरी जो के एस सेतु माधवन है उनका, अ, देहांत हुआ है, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी फोर ईयर्स के वो थे। आ, ये जान लेते हैं कि एग्जाम्स में हमारे लिए क्या पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले तो ये पूछा जा सकता है कि अभी, अ, के एस सेतु माधवन की डेथ हुई है वो क्या थे, तो हमें पता है कि फिल्म एक्टर थे।
पूछ सकते हैं। इसके बाद पूछ सकते हैं कि किस सिनेमा के ये एक्ट, फिल्म मेकर थे, तो ये मलयालम जो सिनेमा है उसके ये फिल्म मेकर थे। उन्होंने बहुत मतलब सिग्निफिकेंटली कंट्रीब्यूट किया था इवोल्यूशन को, मलयालम सिनेमा को। इन्होंने 60 से ज़्यादा मूवीज़ को डायरेक्ट किया है। तो एग्जाम के हिसाब से इसमें दो तीन ही पॉइंट थे, मैंने आपको बता दिया। बाकी अगर रखने को तो मैं इनकी डेट ऑफ बर्थ, इनका प्लेस ऑफ बर्थ और इनके कौन कौन सी मूवीज़ हैं या क्या, ऐसा कुछ अचीवमेंट इनका ऐसा इतना बड़ा है नहीं जो कि एग्जाम्स के लिए हमें ज़रूरी हो। अगर एंटरटेनमेंट के लिए चाहें तो हम पूरी स्लाइड भर सकते थे, बट अगर एग्जाम्स के हिसाब से देखें तो ये सेतु माधवन जी का निधन हुआ है, निधन हुआ है और वो काफ़ी फेमस पर्सनालिटी थे मलयालम सिनेमा के। तो पूछ सकते हैं कि किस सिनेमा से बिलोंग करते थे, तो मलयालम सिनेमा मैंने इस वजह से रखा। डायरेक्टर सिक्सटी मूवीज़ वाला भी कहीं ना कहीं इतना मायने नहीं रखता, बट स्लाइड में पॉइंट बढ़ाने के लिए मैंने ये थोड़ा सा रख दिया कि सिक्सटी मूवीज़ से ज़्यादा उन्होंने डायरेक्ट की थी। तो ये था के एस सेतु माधवन जी के बारे में। अभी बात कर लेते हैं हम हरभजन सिंह के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि खबर क्या है, तो आपको पता ही होगा कि हरभजन सिंह ने अभी ऑल फॉर्म्स ऑफ गेम्स से रिटायरमेंट लिया है। यहाँ ऑल फॉर्म्स ऑफ गेम्स का मतलब ये नहीं है कि बहुत सारे गेम्स खेलते थे, वो एक ही गेम खेलते थे, क्रिकेट। और क्रिकेट में तीन फॉर्म्स होते हैं, T twenty, one day and test cricket match. तो इन तीनों फॉर्म से उन्होंने रिटायरमेंट अभी ले लिया है। तो आइए जान लेते हैं कि हरभजन सिंह हमारे एग्जाम्स के लिए कितने ज़रूरी हैं, हालांकि बहुत महान क्रिकेटर हैं वो। तो जान लेते हैं हरभजन सिंह क्या है कि स्पेशलिस्ट थे, स्पिन बॉलर थे और वो इंडिया के लिए 1998 से 2016 तक खेले। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है 1998, इसका मतलब है कि इन्होंने पहला अपना डेब्यू जो किया था, पहला मैच जो खेला था वो 1998 में खेला था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, और 2016 में उन्होंने अपना आखिरी मैच खेला। ये एक स्पेशलिस्ट स्पिन बॉलर थे, ये ध्यान रखना। कभी कभी क्या होता है कि क्वेश्चंस में आ जाता है कि मैच द फॉलोइंग्स, और पूछ देते हैं कि Harbhajan Singh spin bowler, fast bowler, इस तरीके से, ऐसे बहुत सारे, तो उसमें स्पिन बॉलर थे। इनका जन्म 3 जुलाई 1980 को जालंधर हुआ था। जालंधर ऑब्वियसली पंजाब में है। पूछ सकते हैं उनका जन्म स्थान कहाँ था, क्योंकि काफ़ी फेमस पर्सनालिटी थे। इनका निकनेम ये पूछा जा सकता है, इनका निकनेम भज्जी के नाम से भी जाने जाते थे और दी टर्मिनेटर, इस नाम से। टर्मिनेटर मतलब होता है घूमने वाला। तो उनकी फिरकी जो होती थी, जो जो बॉलिंग करते थे स्पिन की, वो बहुत ज़्यादा घुमाव करती थी, तो इनको टर्मिनेटर भी कहा जाता था। तो इनके दो निकनेम थे। भज्जी भज्जी आपने सुना ही होगा, पाजी तो आपको पता ही है, जितने भी पंजाब में लोग होते हैं ज़्यादातर लोगों को पाजी कहते हैं। पाजी का मतलब भाई से ही कोरिलेट होता है। इसके बाद फोर नंबर पॉइंट्स है कि अभी ये एक्टिंग भी कर रहे हैं और बहुत सारी छोटी मोटी मूवी में उन्होंने काम किया है, बट अभी एक लीडिंग रोल में भी वो आ रहे हैं। एक तमिल मूवी है फ्रेंडशिप, उन्होंने उस मूवी में लीडिंग रोल किया है। तो एज ए एक्टर इन्होंने नई अपनी शुरुआत की है जर्नी, लाइफ की जर्नी की। इनकी शादी एक्ट्रेस गीता बसरा से हुई थी। तो ये कुछ न्यूज़ थी हरभजन सिंह जी के साक्ष्य में, जो कि हमारे एग्जाम्स के लिए ज़रूरी हो सकती हैं। आइए जान लेते हैं आज का हमारा जो आखिरी टॉपिक है वो क्या है। एक्चुअली मैं आपके साथ जो डिस्कस करता हूँ न्यूज़, वो Times of India sorry Indian Express newspaper से करता हूँ, क्योंकि मुझे वो ज़्यादा वो डिलिगेंट टाइप लगता है। और क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हम पंद्रह न्यूज़पेपर्स को पढ़ें और फिर उनको लेके आएँ, वो मुझे अच्छा लगता है। और मुझे अच्छा लगने से मतलब ये है कि उसमें जो न्यूज़ेज़ रहती हैं वो कहीं ना कहीं को रिलेट करती हैं चीज़ों को, तो इस वजह से उसमें ऐसी आजकल ऐसी न्यूज़ इतनी आ नहीं रही है कि मैं आपके साथ बहुत ज़्यादा डिस्कस करूँ। हालांकि बहुत सारे से जैसे आरबीआई ने कुछ कहा तो मैं आरबीआई के बारे में आपसे डिस्कस कर ही चुका हूँ। एनआईए जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उन्होंने कोई जहानाबाद केस करके है वो ओपन किया है, आर्म्स केस था वो, तो हम एनआईए के बारे में बात कर चुके हैं। तो ऐसे टॉपिक्स ऑलरेडी मैं डिस्कस कर ही चुका हूँ आप लोगों के साथ, तो मैंने वो यहाँ पे पॉइंट्स रखे नहीं हैं, वही रखे हैं जो नए हैं और आपके साथ हम डिस्कशन कर सकते हैं। तो जितने थे मैंने वो रखने की कोशिश की है। आई होप आपको इंटायर वीडियो और जो सीरीज़ है वो पसंद आएगी, आप देख भी रहे होंगे। अभी इस पॉइंट पे हम बात कर लेते हैं फिनेंशियल इंक्लूजन। तो खबर क्या है? खबर ये है कि जो हमारे आ, अब जो financial inclusion improves policy transmission, ये कहा है आ, मिशेल पात्रा ने। अब मिशेल पात्रा कौन है? मिशेल पात्रा जो है वो आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर हैं। तो उन्होंने ये कहा है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन से इंप्रूव होगा जितनी भी पॉलिसीज हैं उनका ट्रांसमिशन। अभी हमें यहाँ पे जानना ये ज़रूरी है कि जो हमारा फाइनेंशियल इंक्लूजन है वो होता क्या है। अगर हम एक लेहमैन भाषा में बात करें तो फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब होता है सबके लिए, सबका, सबके साथ, सबका बराबर। मतलब इंक्लूजन मतलब क्या होता है? इंक्लूजन मतलब होता है सबका, और फाइनेंशियल मतलब पैसे का। अब ये नहीं कि जो मेरा पैसा वो आपका पैसा है, नहीं, फिर तो लड़ाई दंगा हो जाएगा। फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब है कि फाइनेंशियल जो एक्टिविटीज़ हैं उन चीज़ों को या फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनका यूजेज लोग किस तरीके से करते हैं। ये तो मतलब लेहमन तरीके से हुआ। फाइनेंशियल इंक्लूजन मतलब होता है कि सबके लिए। अगर हम डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जाएं या और समझने की कोशिश करें एज ए एस्पिरेंट, तो फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है वो डिफाइंड होता है availability and equality of opportunities to access financial services. वही बातें हुई कि सबके लिए जो सर्विसेज हैं वो, मतलब फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है कि जो सर्विसेज हैं बैंकिंग सेक्टर की, not even bank banking sector, पैसे से जुड़ी हुई कोई भी सर्विसेज हैं वो सबके लिए अवेलेबल हों और सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी को एक्सेस कराती हूँ। बाकी ये रिफ़र करता है इंडिविजुअल्स पे, बिजनेस पे, किसी और छोटे मोटे चीज़ों पर, ये सब पे डिपेंड करता है कि सबके साथ, जैसे बैंकिंग लोन हो गया, इक्विटी आपको पता ही होगा जो हमारे शेयर्स वगैरह होते हैं, इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हो गए, ये सबके लिए बराबर समान होना चाहिए। अब हम एक चीज़ और कह सकते हैं कि फाइनेंशियल इंक्लूजन अगर हम समरी अप करें तो फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है कि एक्सेस होना चाहिए सबके लिए, सबका यूजेस सबके लिए होना चाहिए, क्वालिटी सबके साथ सब अच्छी होनी चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर, जब इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, मतलब कहने का मतलब ये है कि हम ये तो बोलते हैं कि हाँ हाँ फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा, बट हमारे पास बैंकिंग सेक्टर की ब्रांचेज ही नहीं इतनी ज़्यादा हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं इतना ज़्यादा है, तो गांव में जो बहुत दूर दराज ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर इतनी सुविधाएं नहीं है, वहाँ पे वहाँ के लोग फाइनेंशियल इंक्लूजन से कैसे जुड़ेंगे। सोशल और एजुकेशन ये चीज़ें तो होनी ही चाहिए। अभी देखिए, जैसे और हम मान लेते हैं कि अभी बैंक अकाउंट की बात आई, आपने देखा होगा कि पूरे देश में आया था कि अपना खाता खुलवाना है बैंक का, मा-, आ, हमारे जो गवर्नमेंट थे, पीएम थे, उन्होंने बड़े उससे किया कि फाइनेंशियल इंक्लूजन करना है, सबको हमें अकाउंट खुलवाने हैं। तो वो एक फाइनेंशियल इंक्लूजन हो गया कि इस देश का कोई भी नागरिक छूटे ना जिसके पास अकाउंट ना हो। और जब अकाउंट नहीं होगा तो वो जो इकोनॉमी की मे-, मतलब मेन स्ट्रीम है, प्रमुख धारा है, उसमें जुड़ जाएंगे। और तभी उन्होंने पत्रा जी ने कहा है कि फाइनेंशियल इंक्लूजन तो हो चुका है, मतलब जो भी फाइनेंशियल, अ, सर्विसेज हैं वो सबके पास इक्वलिटी से पहुंच सकती हैं, बट अब गवर्नमेंट को क्या है, उसमें चार बूंद पानी डालना है, मीन्स, मीन्स उसमें अब policy improve, policy put up करनी है। जैसी पॉलिसी पुटअप होगी इतना स्मूथली ट्रांसमिशन होगा कि जितने भी उसके बेनिफिशरीज हैं सबके पास पैसा जाएगा। अभी आपको पता ही होगा कि कोरोना के टाइम पे पाँच पाँच सौ रुपये गरीबों, गरीब जो, अ, परिवार थे उनके लोगों को आर्थिक मदद दी गई थी। तो ये it is a kind of financial inclusion कि पैसे के या फिनेंस के दायरे में सबको लेके आ जाना, वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो। ट्रांसफ़र ऑफ फंड्स का भी मान सकते हैं, cheaper credits, insurance, savings, financial जो हमारे एडवाइसेज हैं, ये सब फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब समझ गए ना आप कि पैसे के लेन देन को लेके सबके लिए सामूहिक, अ, जो सर्विसेज है वो अवेलेबल होना। तो ये एक मैंने सोचा था कि आपको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में। हालांकि इतना बता दिया है, आप अपने हिसाब से सोच लीजिए कि फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब होता है कि हर एक शख्स को, र-, रादर वो गरीब हो अमीर हो, उसको इकोनॉमी की मेन जो प्रमुख मेन स्ट्रीम है उसमें लाना। तो ये है फाइनेंशियल इंक्लूजन। आई होप आपको अ-, समझ में आया होगा। बाकी आप यहाँ तक रहे, थैंक यू सो मच। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और फिर से मैं बोलूँगा कि, अ, क्रिसमस डे की बहुत बहुत बधाई।